भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा सार्वजनिक मंचों से भाषण देते हुए लगातार नौकरियों की बात करते हैं, लेकिन अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा के 10 साल के कार्यकाल को मुख्यमंत्री मनोहर लाल के 9 साल के कार्यकाल से तुलना करें तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा आसपास भी नहीं ठहरते मुख्यमंत्री मनोहर लाल के। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल के अंदर नौकरियों की बंदरबांट होती थी, पर्ची खर्ची चलती थी, योग्य युवाओं की योग्यता का अनादर होता था, नौकरी केवल सत्ता के चहेते, सत्ता के नजदीक जो लोग होते थे उन्हीं को प्राप्त होती थी, पर्ची खर्ची का बोलबाला था। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस व्यवस्था को पूरी तरह से खत्म किया, गरीब और वंचित को उसका हक देना शुरू किया, योग्य युवाओं को योग्यता अनुसार पारदर्शी तरीके से नौकरी देना सुनिश्चित किया और इसके हमारे सामने बेशुमार उदाहरण भी हैं। अगर हम रोजगार के आंकड़ों पे ध्यान दें, आज हरियाणा प्रदेश के अंदर पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे की रिपोर्ट को जो हम देखते हैं तो लगभग 5.2% बेरोजगारी लेटेस्ट रिपोर्ट के अंदर बताई जाती है। और उसके पैरेलल अगर हम 2012-13 के अंदर केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय की जो बेरोजगार और रोजगारी संबंधित रिपोर्ट आई थी उसको देखते हैं, तब हरियाणा के अंदर बेरोजगारी 12% के आसपास 12.3% थी। कहां 12.3%, कहां 5.2%। ये तुलना है भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल और मुख्यमंत्री मनोहर लाल के कार्यकाल की। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सरकारी नौकरियों के साथ साथ युवा अपना रोजगार करें, निजी क्षेत्र में युवाओं को रोजगार प्राप्त हो, इसके ऊपर काम करना शुरू किया, अलग-अलग योजनाएं बनाई। उन योजनाओं का नतीजा ये हुआ कि पिछले 9 साल के कार्यकाल में निजी उद्योगों में हरियाणा के लगभग 19 लाख युवाओं को रोजगार प्राप्त हुआ। सक्षम युवा योजना, रोजगार मेले, अगर हम उन सबको देखते हैं और केंद्र सरकार और हरियाणा सरकार की रोजगार से संबंधित योजनाओं के आंकड़े को इकट्ठा कर दें तो हरियाणा के लगभग 45 लाख युवाओं को रोजगार प्राप्त हुआ पिछले 9 साल में। 1,20,000 पक्की सरकारी नौकरियां और जो ये निजी क्षेत्र के अंदर अलग-अलग योजनाओं में युवाओं को रोजगार प्राप्त हुआ है। इन सब आंकड़ों के बनिस्बत आज स्थिति ये है कि पीएलएफएस की रिपोर्ट बताती है कि हरियाणा में बेरोजगारी मात्र 5.2% है, जबकि 2012-13 में श्रम और रोजगार मंत्रालय की रिपोर्ट में 15 से 29 साल के युवाओं की बेरोजगारी दर 12.3% थी। ये अंतर है। अगर इसको हुड्डा साहब एक बार पढ़ लेंगे तो मुझे लगता है कि सार्वजनिक मंचों से रोजगार के विषय और नौकरी के विषय में बोलते हुए एक बार चिंतन अवश्य करेंगे।